हेलो दोस्तों, कल के लेसन में हम लोगों ने सीखा था Word Pad Word Pad में होम टैब में copy paste सीखा था और क्या सीखा था? कर्सर आई बीम से सिलेक्शन कैसे करते हैं और एरो पॉइंटिंग से सिलेक्शन कैसे करते हैं। ये हम लोगों ने ठीक से डीप लेवल पे प्रैक्टिस किया है और मुझे विश्वास है कि आप लोगों ने भी अच्छी तरह से प्रैक्टिस की होगी। तो चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Copy paste तो हम लोगों ने देखा, copy paste क्या काम करता है। अभी हम लोग थोड़ा Cut paste देखेंगे। मैं कोई भी एक नाम लेता हूँ, देखो ये वापस बता रहा हूँ, जैसे मैंने पेंट में बताया था टेक्स्ट, टेक्स्ट में जाते हैं हम लोग तब यहाँ पे फॉन्ट फैमिली होता है, उसके बाद फॉन्ट साइज होता है, bold italic underline strike through मैंने बताया, बाकी का मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी पहले हम लोग क्या सीख रहे हैं, Cut paste सीख रहे हैं। मैं यहाँ पे नाम लेता हूँ संध्या, उसको सिलेक्शन करूँगा आई बीम से, और मैं क्या किया, उसका सबसे पहले मैंने फॉन्ट चेंज कर लिया, फॉन्ट फैमिली में जाके फॉन्ट चेंज कर लिया। उसके बाद में मैं करूँगा size increase, okay size increase करो, बढ़ाओ उसको या कम करो या डिक्रीज करो। वैसे यहाँ से भी आप कर सकते हो, देखो grow font and shrink font, shrink करोगे तो कम हो जाएगा, ग्रो करोगे तो बढ़ जाएगा। ओके, अगर आपको बोल्ड करना है तो बोल्ड करिए, इटैलिक करना है तो इटैलिक करिए, इटैलिक करेंगे तो क्रॉस हो जाएगा, अंडरलाइन करेंगे तो अंडरलाइन आ जाएगी, स्ट्राइक थ्रू करेंगे तो स्ट्राइक थ्रू होगा। दोस्तों जैसे देखो अभी अंडरलाइन है तो यहाँ पे अंडरलाइन का जो ऑप्शन है ये ऑन हो गया। अगर इटैलिक ऑन होगा तो इटैलिक दिखेगा, बोल्ड ऑन होगा तो बोल्ड दिखेगा। ब्लू कलर का एक इंटरफेस आ जाता है देखो इसके अंदर। तो ये वापस मैं निकाल रहा हूँ इसको। अभी मैं इसका ग्रो फॉन्ट कर रहा हूँ, ये संध्या नाम का जो फॉन्ट लिया है मैंने, इसका फॉन्ट का नाम देखिए, देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको, फॉन्ट फैमिली में जाके करोगे तो यहाँ पे दिखेगा। तो ये फॉन्ट मैंने चूज़ किया है, आपको अलग फॉन्ट चाहिए तो एरियल ब्लैक ये भी फॉन्ट ले सकते हो। श्रिंक फॉन्ट करना है, ग्रो फॉन्ट करना है, ये भी आप कर सकते हो। देखो grow font, shrink font, shrink करोगे तो कम हो जाएगा, ग्रो करोगे तो बड़ा हो जाएगा। दोस्तों इसको आई बीम से सिलेक्शन करने के बाद copy करूंगा और संध्या नाम का जो लेटर है, लास्ट का लेटर है ए, उसके लास्ट में जाके कर्सर को क्लिक करूंगा, वापस आई बीम दिख रहा है यहाँ पे, और ये डंडी जो ब्लिंक हो रही है ना उसको भी कर्सर ही कहेंगे हम लोग। उसको करेंगे एंटर, एंटर करने के बाद paste करेंगे, वापस सिलेक्शन करेंगे संध्या को, copy करेंगे, वापस जाएंगे एंटर करेंगे, paste करेंगे, वापस सिलेक्शन करेंगे संध्या को, copy, और मैंने किया paste. वापस मैं एक बार आई बीम से सिलेक्शन करूंगा, पूरे लेटर्स को copy करूंगा, लास्ट में क्लिक करूंगा, वही पहले वाली मेथड में यूज कर रहा हूँ, दो बार एंटर करूंगा, paste करूंगा। दो बार एंटर करने से क्या हो गया, यहाँ पे स्पेस क्रिएट हो गया दोनों, दोनों के बीच में। ओके, अभी मैं क्या करूंगा, सबसे पहले वाला जो सेंटेंस है या जो भी शब्द है या वर्ड है उसको सिलेक्शन करके आई बीम से सिलेक्शन करके मैं क्या करूंगा, उसका फॉन्ट कलर जो है वो चेंज करता हूँ। देखो यहाँ पे फॉन्ट कलर दिख रहा है आपको, जो भी आपको कलर देना है वो आप दे सकते हो। दूसरे फॉन्ट को वापस आई बीम से सिलेक्शन करना है और उसके बाद में वापस मैं दूसरा कलर दूंगा। तीसरे फॉन्ट को वापस सिलेक्शन करके दूसरा और कोई कलर दे दूंगा। चौथे शब्द को मैं भी क्या करूँगा, सिलेक्शन करूँगा और क्या करूँगा, अलग कलर दे दूंगा। अभी मैं आपको समझाने जा रहा हूँ Cut का मतलब क्या होता है। ओके, तो देखिए यहाँ पे मैं एक आपको समझने के लिए मैं एक इसको कलर देता हूँ तो आपके समझ में आए कि क्या अलग है। देखो अभी इसको कलर अलग है, नीचे वाला जो संध्या वर्ड है, शब्द है, उसका कलर अलग है और ऊपर वाली संध्या का कलर अलग है। अभी मैं पूरा का पूरा ये जो बंच है ना शब्द का, मैं उसको क्या करूँगा, Cut करूँगा। Cut करने से क्या होगा, देखो यहाँ से वो निकल गया। अगर मैं दोनों के बीच में चाहता हूँ इसको, तो वापस पहले वाला फॉर्मेट में जैसे हम लोग मेथड यूज़ किया था वैसे करेंगे। लास्ट में जो भी वर्ड है उसके ऊपर उसके साइड में क्लिक करेंगे लास्ट में और दो बार एंटर करेंगे और paste करेंगे। देखो यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से मतलब पहले जहाँ पे था ये पूरा बंच वर्ड का, वो क्या हो गया, यहाँ से डायरेक्ट मूव हो गया। मतलब क्या, Cut paste किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं कोई भी वर्ड है उसको मूव करने के लिए। लेकिन copy paste में क्या होता है, जहाँ से भी आप copy करते हो शब्द, वो तो शब्द वहीं पे रहेगा, लेकिन दूसरा शब्द भी उसके नीचे आ जाएगा। तो दोस्तों आज के सेशन में हम लोगों ने सीखा है Word Pad में Cut paste करना। ओके, तो मिलते हैं अगले लेसन में। Thank you.